हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel S kumar gardening में। इस चैनल पे आपको फ्रूट, फ्लावर और वेजिटेबल्स की ग्रो केयर एंड ग्राफ्टिंग के अपडेट लगभग रोज़ाना मिलते हैं। तो वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए ताकि अपडेट रहें Gardening व बागवानी की नई नई जानकारियों के साथ। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो thuja, morpankhi या vidya padhai, जिस भी नाम से आप इस प्लांट को जानते हैं। और यदि यह पौधा लगभग हर गार्डनर की पसंद होता है और लगभग जितने भी गार्डनर हैं सभी ने इस प्लांट को ज़रूर अपने गार्डन में लगाया होगा। तो इस पौधे की केयर आप कैसे करेंगे यदि आपके पौधे में पत्तियां सूख रही हैं, पीली पड़ रही हैं या पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही, तो आप इस पौधे की देखभाल कैसे करें कि आपका पौधा अच्छे से हरा भरा रहे और अच्छी ग्रोथ करे। तो देखिए, इस पौधे को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़े में लगाना चाहिए और यह एक शुभदायी पौधा होता है और हर गार्डनर लगभग इस प्लांट को अपने गार्डन में ज़रूर लगाता है। तो आज हम इसी प्लांट की केयर के विषय में बात करेंगे। तो देखिए, इन पौधों का विंटर का सीज़न जो होता है वो डोरमेंसी टाइम होता है और उसके बाद जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती हैं तो इसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होती है। यह पौधा गर्मियों में अच्छे से ग्रोथ और हरा भरा रहता है। और यदि इस स्टेज पे अभी आपके पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही तो उसका क्या कारण है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो यदि आप पूरा देखते हैं तो आप भी अपने पौधे से अच्छी ग्रोथ ले सकते हैं। तो देखिए, इस समय आपके प्लांट पे भी, thuja plant पे बहुत सारी फ्रूटिंग लग रही होगी। तो ये पौधे आ, अपनी वंश बेल को बढ़ाने के लिए अपना सारा ध्यान इस समय फ्रूट को मैच्योर करने में, अपने बीजों को बनाने में लगाते हैं, जिससे इन पौधों की ग्रोथ रुक जाती है। तो इस स्टेज पे हमको चूँकि अपने पौधे को अच्छा घना और हरा भरा रखना है तो हमको इसके फलों को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में तोड़ के अपने पौधे से सबसे पहला काम तो अलग कर देना है, क्योंकि यदि आप इन सीड्स को तोड़ेंगे नहीं तो आपका पौधा ग्रोथ बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि अभी अपनी जो भी एनर्जी इसने विंटर में स्टोर की है वह अपनी पूरी एनर्जी को अपनी जनरेशन, अपने बीजों को बनाने में लगा रहा है पौधा। तो देखिए, जैसे इस प्लांट की बात करें तो इसमें बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग है, नई ग्रोथ बिल्कुल नहीं हो रही।
और जो एक और प्लांट है उस पर फ्रूटिंग थोड़ा कम है तो उसमें थोड़ा ग्रोथ आपको दिखाई दे रही है। तो देखिए, पहले सबसे पहला काम तो हमने अपने प्लांट से सारे फल जो भी thuja plant में लगे हुए थे उनको तोड़ के अपने पौधे से अलग कर दिया है। थोड़े बहुत छूट भी गए हैं तो उनको बीच-बीच में जब भी समय लगे तो आप देख के उनके बीजों को पौधे से तोड़ के अलग करते रहें। हाँ, यदि आपको अपने नए प्लांट बनाने हैं इसके सीड जर्मिनेट करके, तो आप कुछ बीज इसके छोड़ सकते हैं पौधे पे। तो अब हम सबसे पहले इस पौधे की निदाई गुड़ाई करेंगे, फिर क्या फर्टिलाइज़र इस पे अप्लाई करेंगे कि हमारा पौधा अच्छे से ग्रोथ करे, वो भी मैं स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले जब जिस भी दिन आपको यह काम करना है तो 24 घंटे पहले इसकी आप एक बार फुल वाटरिंग ज़रूर कर दें। तो देखिए, मैंने अपने पौधे की आज थोड़ा निदाई गुड़ाई और साफ़ सफाई, इसकी फ्रूटिंग वगैरह तोड़नी थी मुझे, तो 24 घंटे पहले मैंने इसकी फुल वाटरिंग कर दी थी। एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है, इस पौधे को ओवर वाटरिंग बिल्कुल पसंद नहीं है, तो आप कोशिश ये करें कि लगभग चूँकि अब गर्मियाँ बढ़ जाएंगी तो जल्दी जल्दी आपको इस पर वाटरिंग नहीं करनी है जैसे आप गार्डन में अन्य पौधों के साथ करते हैं। तो इसको आपको 3 से 4 दिन, 5 दिन में एक बार ही फुल वाटरिंग करनी है। उसके बाद एक हफ्ते या लगभग 4 से 5 दिन जब तक आपकी मिट्टी अच्छे से आपको सूखी दिखाई ना देने लगे तब तक आप इस पे वाटरिंग ना करें। तो इसकी निदाई गुड़ाई अच्छे से करनी है। मैं इसकी रिपोर्टिंग नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ इस पे फर्टिलाइज़र अप्लाई करेंगे हम, ताकि अब हमारा पौधा, चूँकि हमने इसके फल तोड़ दिए हैं और अब हमारा पौधा जब हम इसको फर्टिलाइज़र वगैरह अप्लाई कर देंगे इस पर, तो आपको 15 दिन के अंदर ही अपने पौधे में नई ग्रोथ दिखाई देने लगेगी। तो क्या-क्या फर्टिलाइज़र मैं अप्लाई करूँगा वो भी आपको बताऊँगा। तो इस पे एरियल रूट्स या जड़ों का जो जाला सा बना रहता है उसको आपको अच्छी तरह से साफ़ कर देना है। एरियल रूट्स थोड़ी बहुत टूट जाएं तो उससे आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। ये एरियल रूट यदि टूट भी जाते हैं तो इससे आपके पौधे पे एक नई एनर्जी मिलती है। आपको इससे घबराना बिल्कुल नहीं है कि आपकी जड़ें टूट रही हैं। इसकी मेन स्टेम नीचे हैं, वो टूटेंगे नहीं, ये एरियल स्टेम है और इनके टूट जाने से पौधा हमारा नई एनर्जी और नई ग्रोथ करेगा और ना कि इससे पौधे को कोई भी नुकसान है। तो देखिए, मैंने कितनी सारी इसकी मिट्टी निकाली है और ये देखिए, ये सब एरियल रूट्स हैं और इनके टूटने से पौधा हमारा बिल्कुल भी डैमेज नहीं होता और बल्कि इनके ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हमको इस जाले को निकाल देना रहता है, क्योंकि ये एरियल रूट्स मिट्टी के पोषक तत्वों को अच्छे से पौधे तक नहीं पहुंचने देती। और देखिए, तो इस तरह आपको अपने मिट्टी की गहरी गुड़ाई करके इन एरियल रूट्स को अच्छी तरह से आपको निकाल देना है।
जैसे शहरों इत्यादि में मिट्टी साधारण जल्दी से जल्दी अवेलेबल नहीं हो पाती गार्डनर के पास, तो आप चाहें तो ये पुरानी मिट्टी भी धूप दिखा के और दोबारा से उपयोग कर सकते हैं, पर मैं तो नई मिट्टी का उपयोग अभी फ़िलहाल अपने प्लांट के लिए कर रहा हूँ। तो क्या-क्या अप्लाई करेंगे वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए, एक काउ डंग कंपोस्ट है, दो साल पुरानी गाय के गोबर की सड़ी हुई खाद। तो इसको हम महीन क्रश कर लेते हैं और क्रश करने के बाद कुछ इंग्रेडिएंट्स और भी इस पर मिलाएंगे, वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए, मैंने गाय के गोबर की खाद ली है, लगभग दो पौधों के लिए है, लगभग डेढ़ से दो किलो की मात्रा होगी ये। तो दो पौधों के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, आप अपने प्लांट्स की साइज पॉट के हिसाब से मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने कोकोपीट लिया है, एक भाग काउडंक और उससे थोड़ा सा कम कोकोपीट। इसकी जगह पे आप रेत या राइस हस्क का उपयोग कर सकते हैं। तो देखिए, तो मैंने गोबर खाद थोड़ा ज़्यादा ली है और मिट्टी और कोकोपीट लगभग बराबर बराबर मात्रा में मैंने लिया है। और इन सभी इंग्रेडिएंट्स को आपस में आपको अच्छे से मिला लेना है। आप फर्टिलाइज़र की जैसे बात करें तो आप अपनी जैसा आपके पास व्यवस्था हो, इन तीनों चीज़ों को तो आपको लेना ही लेना है। उसके अलावा आप नीम केक ले सकते हैं, आप बोन मील ले सकते हैं, यदि जो आपके पास अवेलेबल हो, आप अपने हिसाब से थोड़ी बहुत मात्रा कम बढ़ा सकते हैं। तो चूँकि इस पौधे पे फंगस वगैरह बहुत कम लगता है, इसलिए आप फंगिसाइड वगैरह चाहे तो डालें और चाहे ना डालें, नीम केक का उपयोग करें या ना करें। मैग्नीशियम सल्फेट आपको लेना है, इससे आपके पौधे में नई ग्रोथ और बिल्कुल हरापन देखने को मिलेगा। तो ये लगभग 10 से 12 ग्राम आप अंदाजे से ले लीजिए। ये दो प्लांट्स के लिए मैं फर्टिलाइज़र बना रहा हूँ। तो देखिए, 10 से 12 ग्राम के आसपास मैंने लिया है मैग्नीशियम सल्फेट और लगभग इतनी ही मात्रा मैं डीएपी ऐड करूँगा इसमें। ये देखिए, ये लगभग 10 से 15 ग्राम के आसपास है। ये दो प्लांट के लिए मैं फर्टिलाइज़र बना रहा हूँ। तो देखिए, तो मैंने इन सभी इंग्रेडिएंट्स को आपस में अच्छे से मिला लिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फंगिसाइड पाउडर चाहें तो आप थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, वरना कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। आप बाद में पानी में घोल के भी इसे अपने पौधे को दे सकते हैं। तो नीम खे नीम केक यदि आपके पास अवेलेबल हो तो आप डाल सकते हैं, वरना अवॉइड कर सकते हैं। ज़्यादा आवश्यकता उसकी भी नहीं होती। इस पौधे में जैसा कि मैंने बताया कि ज़्यादा बीमारियों का कोई भी प्रभाव इस पौधे पे नहीं पड़ता, इसलिए चाहें तो आप उसे अवॉइड कर सकते हैं। तो देखिए, हमने जो मिट्टी अपने पॉट से हटाई है, लगभग उतनी ही मात्रा हम इस पे अपनी नई जो फर्टिलाइज़र हमने बनाया है मिला के, उसको हम ऐड करके और लगभग एक इंच छोड़ के पानी डालने के लिए, उतनी जगह आपको प्रत्येक प्लांटर में ज़रूर रखनी चाहिए। तो देखिए लगभग एक इंच मैंने इसे खाली छोड़ दिया है, इतना वाटरिंग के लिए काफ़ी होगा। तो यही प्रक्रिया मैं अपने दोनों प्लांट्स के साथ अपनाऊंगा, क्योंकि यह पौधा फुल सनलाइट का पौधा है और इसे आप हमेशा ऐसी जगह पे प्लांट करें जहाँ पे आपके घर में सबसे ज़्यादा दिन भर की धूप आती हो। इसे छाया वाली जगह पे बिल्कुल ना रखें, वरना यह पौधा सूख सकता है, ख़राब हो सकता है। तो आशा करता हूँ morpankhi, thuja plant या vidya padhai का पौधा के विषय में दी गई है जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने Gardening लविंग दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल यानी घंटी के बटन को ऑल पे प्रेस करिए ताकि बागवानी व Gardening से रिलेटेड ऐसी ही रोचक व जानकारी प्रद वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलता रहे। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। वीडियो में अभी तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.